जैसा कि दोस्तों प्रीवियस वीडियो यानी कि फर्स्ट पार्ट में हमने Anthoceros के क्लासिफिकेशन, हैबिट एंड हैबिटेट और एक्सटर्नल स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल से जाना। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक मैंने आज के इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो आज के इस वीडियो में हम Anthoceros के Internal Structure के बारे में डिटेल से जानेंगे। तो आइए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो आइए देखते हैं कि Anthoceros के Internal Structure की एनाटॉमी कैसी होती है। Thallus has uniform internal organization, that is no cellular differentiation into photosynthetic and storage region. तो यदि हम बात करें इसके थैलस की, तो इसके थैलस में जितने भी सेल ऑर्गेनाइजेशन है उनमें कोई भी डिफ्रेंसिएशन नहीं होता, यानी कि इनके थैलस की जितने भी सेल होते हैं वो एक ही प्रकार की होती है, जिसके कारण आपने जैसा कि देखा था कि जो रिक्सिया थी, मार्केंसिया थी, उनके थैलस में आपको दो रीजन देखने को मिलते थे, फोटोसिंथेटिक रीजन और स्टोरेज रीजन। परंतु जो Anthoceros है, Anthoceros के जो सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है एक ही तरह के सेल से बने हुए हैं, इसलिए इनमें कहीं भी आपको फोटोसिंथेटिक रीजन और स्टोरेज रीजन देखने को नहीं मिलेंगे। The thallus uniformly composed of thin walled cell parenchymatous cell. तो इनकी जो थैलस होती है, थैलस के अंदर जो सेल होते हैं वो थिन वॉल होते हैं और पैरेन्काइमेटस सेल के बने होते हैं। The thickness of the middle region vary in different species. तो जैसा कि हम लोगों ने पहले भी देखा था कि रिक्सिया और मार्केंसिया के केस में आपको मिडिल रीजन में मोटा दिखेगा और मार्जिन पर आपको पतला दिखेगा। आप फिगर में भी देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको मिडिल रीजन में मोटा दिखाई दे रहा है और किनारों पर पतला हो जाता है। ठीक है, अब ये डिपेंड करता है अलग-अलग स्पीसीज़ पर, यानी कि अगर Anthoceros की बात करें तो Anthoceros में अलग-अलग स्पीसीज़ में ये मोटाई अलग-अलग आपको देखने को मिलती है। जैसे कि बात करें हम Anthoceros लेविस में, ये सिक्स टू एट सेल का मोटा होता है, जबकि अगर हम बात करें Anthoceros पंक्टेटस में ये आठ से दस सेल का मोटा होता है। और बात करें हम Anthoceros क्रिस्पुलस, इसमें ये सबसे अधिक तीस से चालीस सेल का मोटा होता है। Each cell have one or more discoid or oval or lens shaped chloroplast with large pyrenoid. तो इसके जितने भी पैरेन्काइमेटस सेल होते हैं, प्रत्येक सेल में डिस्क के शेप का या फिर ओवल शेप का या फिर लेंस शेप का क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है और इस क्लोरोप्लास्ट में एक लार्ज पायरेनॉइड पाया जाता है। तो आइए नेक्स्ट स्लाइड में हम इसको देखते हैं। नेक्स्ट इमेज में आपको ये दिखाते हैं कि कैसा इसका पायरेनॉइड होता है। पहले पायरेनॉइड क्या होता है मैं आपको समझा देता हूँ। पायरेनॉइड का मतलब होता है when protein is surrounded by starch is called pyrenoid. तो जब प्रोटीन स्टार्च से घु-, घिरा होता है तो उस स्ट्रक्चर को हम बोलते हैं पायरेनॉइड। तो यहाँ पर आप चित्र में पायरेनॉइड देख सकते हैं। No air chamber over or pores, instead intercellular mucilage cavity are present on the lower surface of the thallus. तो आप इमेज में देख सकते हैं कि जो अपर एपिडर्मिस है ये कंटिन्यूअस है, कहीं भी इसमें एयर चैम्बर आपको देखने को नहीं मिलेंगे।
इसके बदले में आपको थैलस के जो लोअर सरफेस है, तो लोअर सरफेस में आपको इंटरसेलुलर म्यूसिलेज कैविटी दिखाई देगी। तो यहाँ पर आप चित्र में नीचे की तरफ राइट साइड देख सकते हैं, यहाँ पर आपको म्यूसिलेज कैविटी देखने को मिलेगी। एक ये है म्यूसिलेज कैविटी, ठीक है, और यहाँ पर आपको एक दूसरा म्यूसिलेज कैविटी देखने को मिलेगा। तो जो इसके अपर एपिडर्मिस होते हैं वो कंटिन्यूअस होते हैं, एयर चैम्बर नहीं होता, बट नीचे की ओर आपको म्यूसिलेज कैविटी देखने को मिलती है। तो इन म्यूसिलेज कैविटी में आपको एल्गल कॉलोनी देखने को मिलेंगी। स्पेशली इसमें साइनोबैक्टीरियन होते हैं, यानी कि साइनोबैक्टीरिया जिसे हम ब्लू ग्रीन एल्गी के नाम से भी जानते हैं। तो ये ब्लू ग्रीन एल्गी आपको देखने को मिलेंगे, स्पेशली आपको नॉस्टॉक देखने को मिलेगा। तो म्यूसिलेज कैविटी के अलावा आपको जितने भी सेल दिखेंगे वो पैरेन्काइमेटस सेल दिखेंगे, जिसमें कि एक बड़ा डिस्क शेप या फिर ओवल शेप का आपको क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलेगा। इनमें जो क्लोरोप्लास्ट होता है वो बड़ा होता है क्योंकि इसमें पायरनॉइड पाए जाते हैं। तो आइए बात करते हैं कि ये जो म्यूसिलेज कैविटी है वो कैसे बनती है। These cavity are form due to the breakdown of the cell. The breakdown of cell is called schizogenous. तो म्यूसिलेज कैविटी का जो निर्माण होता है वो पैरेन्काइमेटस सेल के टूटने से होता है, यानी कि जो पैरेन्काइमेटस सेल होते हैं वो टूट जाते हैं और उनके टूटने से जो खाली स्थान बनता है उसे हम बोलते हैं म्यूसिलेजिनस कैविटी। तो जो ये सेल टूटते हैं इस कंडीशन को हम बोलते हैं schizogenous. Mucilage cavity open on ventral surface through the slime pore. तो ये जो म्यूसिलेज कैविटी होती है वो वेंट्रल सरफेस पे, यानी कि जो लोअर एपिडर्मिस है वहाँ पर आप देखेंगे एक छोटे से पोर में खुलती है जिसे हम स्लाइम पोर कहते हैं। तो आप फिगर में देख सकते हैं नीचे यहाँ पर आपको स्लाइम पोर देखने को मिलेगा। The mucilaginous cavity carry blue green algae Nostoc. तो जैसा कि मैंने पीछे भी आपको बताया था कि ये जो म्यूसिलेजिनस कैविटी होती है इसमें आपको साइनोबैक्टीरिया यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी के नॉस्टॉक दिखाई देंगे। Some cell of the lower epidermis extend to form smooth walled rhizoid. तो इसके जो लोअर एपिडर्मिस के पैरेन्काइमेटस सेल होते हैं वो एक्सटेंड होते हैं और वही फॉर्मेशन करते हैं स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड का। कहने का मतलब ये है कि जो स्मूथ वॉल्ड राइजॉइड होते हैं इनका फॉर्मेशन या इनका निर्माण लोअर एपिडर्मिस के सेल से होता है। तो यहाँ पर आप Anthoceros के थैलस का डिटेल डायग्राम देख सकते हैं। यहाँ पर आपको डिटेल डायग्राम में दिखाया गया है। यहाँ पर आपको ऊपर की ओर अपर एपिडर्मिस और नीचे की ओर लोअर एपिडर्मिस देखने को मिलेगा और नीचे की ओर आपको म्यूसिलेजिनस कैविटी देखने को मिलेगी जिसमें कि एल्गल फिलामेंट है। तो ये जो एल्गल फिलामेंट है ये नॉस्टॉक का फिलामेंट है। तो जो नॉस्टॉक है ये एक फिलामेंटस एल्गी है। इसके अलावा आप जो सेल देख रहे हैं वो सभी पैरेन्काइमेटस सेल है जिसमें एक बड़ा सा क्लोरोप्लास्ट है जिसमें कि पैरानॉइड पाया जाता है। इसके अलावा आप सभी म्यूसिलेज कैविटी देख सकते हैं, ठीक है।
इस म्यूसिलेज कैविटी का जो फॉर्मेशन होता है वो होता है साइजोजेनसली, यानी कि पैरेन्काइमेटस के डिग्रेडेशन से बनता है। पैरेन्काइमेटस जब ख़त्म होते हैं तो जो स्पेस रहता है वही बनाते हैं म्यूसिलेज कैविटी। ये जो म्यूसिलेज कैविटी होते हैं वो नीचे की ओर वेंट्रल साइड में एक स्मॉल पोर में खुलते हैं, जिसे हम स्लाइम पोर कहते हैं, जैसा कि फिगर में आप देख सकते हैं। तो यदि आप ये स्लाइम पोर को डिटेल में देखें तो कुछ आपको इस तरह से दिखाई देगा, जैसा कि आपको स्टोमेटा देखने को मिलता है। स्टोमेटा में दो गार्ड सेल होते हैं, कुछ इस तरह से आपको स्लाइम पोर भी देखने को मिलेगा। इसके बगल वाले फिगर में आप पैरेन्काइमेटस सेल देख सकते हैं। तो पैरेन्काइमेटस जो सेल है उसमें आपको एक बड़ा क्लोरोप्लास्ट दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। ये आपको पैरेन्काइमेटस सेल है दिख रहा होगा, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। इसमें एक बड़ा आपको क्लोरोप्लास्ट दिख रहा होगा और इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर पाया जाता है पैरानॉइड। तो पैरानॉइड क्या होता है, मैंने पीछे भी आपको बताया था। When protein is surrounded by starch is called pyrenoid. जब प्रोटीन स्टार्च से घिरा होता है तो उसे हम पैरानॉइड कहते हैं। तो जब लैब में हम अगर थैलस के ट्रांसवर्स सेक्शन को कट करते हैं तो कुछ इस तरह से हमको सेल दिखाई देते हैं। ये आपको पैरेन्काइमेटस सेल इस तरह से दिखाई देगा और जो म्यूसिलेजिनस कैविटी है कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो ये था हमारा थैलस का Internal Structure. I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगले पार्ट यानी कि पार्ट थर्ड में हम Anthoceros के रिप्रोडक्शन के बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।